मेरा नौम इंडियन सार है, मैं ख़गरिया जीना का जीला का रहने वाले हूँ, मुझे एक साल पहले डैवटीज हुआ था, ये लोग पैथिक में बहुत सारा इलाज कराएं, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं परा, कि लीक के माध्यम से पता चला कि भागलपुर में डॉक्टर एक के राय सहाब है, जिनके द्वारा डैवटीज जल से कतम हो जाती है, तो मैं आया डॉक्टर सहाब से मिले, डॉक्टर सहाब से दवा सुरू किये, जैसे जैसे डॉक्टर सहाब बता है, उसी हिसाब से दवा प्लो किये, डाइट भी उसी तरह से प्लो किये, एक सब्ता द अभी मैं हरशीज खौने के वाद, बिल्कुल नर्मल की हिसाब से मेरा सुगर लिवर आ गया है। μαद्रै दिन से मैं सारी रवा छोड़ दिया हूँ। सारी रवा छोड़ने के वाद भी मेरा सुगर लेवर बिल्कुल नर्मल है। और मैं हर चीज खा के चेक कराया, तो मेरा सोगर लेवल नॉर्माल ही इंपला, इसलिए मैं इस इलाज से संतुष्ट हूँ, आप सब दिक जो भी डियोप्टीज प्रेसेंट हैं, वो अपना आके डॉक्टर एके राय साहब से इलाज कराएं. मैं नाव संभू पास्वान, गौर नेपाल, आई हो स्पिकल में कारी रख, केटनीकल स्टाप हूँ, और मझे 14 साल से करी डैविटीज था, और मैंने इगलिस दवा अग्रेजी दवा नहीं खाया था कभी, और आग्रेजी दवा योपर अपना ही चला रहा था, फिर भी बात खाने से, खाना पानने से, कोचीज खाने से मेरा ठीक नहीं हो रहा था, बढ़ जाता था लिवा, और आई महीं ने पहले करीब, आई कोने तीन महीं ने पहले यूटूब पर देखा, उसमें विग्यापन में, तो और लोगों का प्रतिकिरिया देखा, इसको ठीक हो गया थ इसको प्रतिकिरिया में देखा, तो लोग दोलते थे चीक हो गया था, तो मेरे मन में घी आया कि मैं वो सकता है, चलते हैं हो गया जार मेरा भी चीक हो जाए, इस आशा से मैने इनके पास आया, और मने इसे इलाज कारना शुरू कर दिया, वैसे दे से बोले, इस तरीका से पीटे का वैसे ही करके पुड़ा भी धान रख करके ही किया, और समय समय पर पीपी का जांच, ग्रण सुवर का जांच कराते गया, अब इलाज के कुछ दिन के बाद ही तुझे दोलों करना से उकर दिया, दावाईन का, इस देखी भी ठीक हो सकता है, आज मैं बहुत कर रहा है, मेरा खाना खाने के बाद पीपी है 135, और इसके बाद ये खप्ता पहले 121 था, और मैंने लोग को टोड़ा पहाद भी खाया, और हाद का माता पहाते होए भी मेरा पीपी नॉर्माल रिम से निच्छे ही है, और रहा हूं, और ये कोई अंदर से कम जोड़ी भी मेरा है, और मेरा सब हेमोगोमिन नी पहले से अच्छा हो गया है, और ये दूसली बात है में डर्शा दुम बोल रहा है, हाथ खाने से भी होगा है, बहुत खुशी लग रही है, ये समझे हैं, एक ठो नया जनम किसिम से मों मासुश हो रहा है, नया जनम होता है, इस कि उन लोग कभी नया जनम मिले, और डाइविटिश के बारे में जो भ्रहम है, नहीं ठीक होता है, तो भ्रहम टूटे,